नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में आज हम आपको देने वाले हैं। बहुत सारे Nios Deled शिक्षक अभ्यर्थी हैं, वो परेशान रहते हैं कि अब मेरा क्या होगा, मेरा एज ख़त्म होने जा रहा है, आगे वाले बहाली में हम शामिल नहीं होंगे, कहीं से डीलेड करते हैं तो मेरा एज पार हो जाएगा, घर पे लोग क्या करेंगे, क्या कहेंगे, मुंह दिखाने लायक नहीं रहे हैं। बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन कहीं से डीलेड आपको करने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। बस जो Nios Deled है उसी पे आपको फाइट करना है। अगर अभी भी आप ठीक से लड़ते हैं तो आपको मौका मिल सकता है, क्योंकि आपके सर्टिफिकेट को इनवैलिड अभी तक किया नहीं गया है। एनसीटी के पास मौका है, एमएचआरडी के पास मौका है, रिव्यू में जाने का मौका है, वहाँ से अगर हारते हैं तो फाइव बेंचों में जाने का मौका है। लेकिन तब जब आप एकजुट होइएगा तब। अगर आप अकेले रहिएगा, अलग अलग करते फाइट करते रहिएगा, क्योंकि अलग अलग फाइट के कारण ही आज हम सुप्रीम कोर्ट से हारे हैं। लेकिन अगर आप एक रहिएगा तो हमें कोई नहीं हरा सकता है, जैसे पटना हाई कोर्ट में हम लोग फाइट करके एक साथ लड़े थे। देख सकते हैं कि 18 माह के डीएलएड वालों के नियुक्ति पद पर रोक, ये केवीएस का फैसला लिया गया है। हालांकि बाद में उस लेटर को अपनी वेबसाइट से हटा दिया गया है। पहले वेबसाइट पे अपलोड किया गया था, फिर हटा दिया गया है, लेकिन तब तक वो खबर वायरल हो चुका होगा। लेकिन अभी भी आप लोग बहुत सारे ऐसे होंगे, कमेंट करेंगे कि आप फेक वीडियो चला रहे हैं क्योंकि वेबसाइट पे है ही नहीं। इसलिए हमने पहले ही कह दिया कि उस लेटर को डाला गया था, लेकिन 1 से 2 घंटा के बाद उस लेटर को अपनी वेबसाइट से केवीएस ने हटा दिया है। लेकिन फिर जानकारी मिली है कि उसको संशोधन करके फिर वेबसाइट पे शायद अपलोड किया गया है कि कानूनी सलाहकार हम लोग ले रहे हैं जल्दीबाजी में। यहाँ पे देख सकते हैं कि शिक्षा विभाग के निर्देश के बाद आएगा पूरक रिजल्ट, यानी कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट के बाद जो की जा रही है वो शिक्षा विभाग के निर्देश के बाद ही आएगा, क्योंकि अब बहुत बड़ा आगे भूचाल आने वाला है। लोग खुशी मना रहे हैं कि डीएलएड बाहर हो गया है। हम आपको बता दें कि छठा चरण में जो बीएड कैंडिडेट का ज्वाइन हुआ है उन पे भी तलवार अटका हुआ है। तो बिहार में क्या से कब क्या हो जाएगा किसी को पता नहीं है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा खुशी नहीं मनाइए और एकजुट होइए। क्या करना है, कैसे करना है, उसका रणनीति बन रहा है, आगे की लड़ाई लड़ना है, लेकिन उसका लिए आपको साथ देना होगा। सबसे पहले हम आपको बता दें कि हमने WhatsApp Group और Telegram Group क्रिएट किया है सुप्रीम कोर्ट के नाम से। <coughs> तो WhatsApp Group में तो खैर 1024 लोग ही जुड़ जुड़ पाएंगे, तो शायद वो ग्रुप अभी फुल हो गया होगा। लिंक इसका हम दे देंगे, नहीं तो मेरा कम्युनिटी पोस्ट में डाला हुआ है। और टेलीग्राम में आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहाँ पे लाखों कैंडिडेट जुड़ सकते हैं, लेकिन व्हाट्सएप में सिर्फ 1000 कैंडिडेट ही जुड़ सकते हैं। जो पहले आए वो जुट गए। <coughs> और अगर आप जुड़े हैं तो आपके नज़र में 10 Nios कैंडिडेट जरूर होंगे, उन लोगों को भी उस ग्रुप में जोड़िए, क्योंकि जितना संख्या बल हमारी रहेगी प्रोत्साहन हम लोग को उतना मिलेगा और लगेगा कि नहीं हमारे पीछे बीस हज़ार तीस हज़ार कैंडिडेट हैं, क्योंकि रहते हैं साठ सत्तर हज़ार कैंडिडेट। अभी अगर आपसे बोला जाए कि आप आगे आइए तो आप क्या कीजिएगा, दस लोग आगे आइएगा, पचास लोग पीछे हट जाइएगा। लेकिन जब आपको बोला जाएगा कि ठीक है आप फॉर्म डालिए, एन जितना कैंडिडेट हैं, तो डेढ़ सौ, सौ, दो सौ लोग फॉर्म डालना शुरू कर देंगे। तो ये लोग कहाँ किस बिल में छुपे हुए रहते हैं उनको निकालिए। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। पहले देखेंगे अठारह माह के डीएलएड वालों के लिए नियुक्ति पद पर और शिक्षा विभाग के निर्देश के बाद आया पूरक रिजल्ट, उसके बारे में चर्चा करेंगे। और जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। देख लीजिए, एक खबर पटना छप के आ रही है और हिंदुस्तान पेपर में इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। कहा जा रहा है कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान से अठारह माह के डीएलएड करने वालों को नियुक्ति पत्र पर केंद्रीय विद्यालय संगठन ने रोक लगा दी है। पहले ही हमने कहा है कि ये लेटर वेबसाइट पर डाला गया था, फिर इसे हटा दिया गया। अब तब तक ये खबर वायरल हो चुका है। जैसे ही केवीएस अपना निर्णय लेगा, उसके पीछे ठीक BPSC भी अपना निर्णय ले लेगा, क्योंकि एक बोर्ड का निर्णय लेना बाकी सब बोर्ड उसी का देखा इसकी करने लगता है। यह निर्णय केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस ने सुप्रीम कोर्ट का आदेश आने के बाद लिया है। बता दें कि केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा बिहार के तिरपन केंद्रीय विद्यालयों में सत्तानवे प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। तीस नवंबर को आयोजित रोजगार मेला में इन्हें नियुक्ति पत्र देना है। इन संतानवे अभ्यर्थियों ने छब्बीस अभ्यर्थी ए अठारह महीने के डीएलएड कोर्स करने वाले यानी कि छब्बीस अभ्यर्थियों को अब तीस नवंबर को होने वाले रोजगार मेला में नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा। कितना झटका लगने वाला है दोस्तों, यानी कि तीस ऐसे कैंडिडेट हैं जो एनओएस से किए हुए हैं टोटल बिहार में, और उनको नियुक्ति पत्र केवीएस का नहीं मिलेगा, यानी कि नौकरी आए हुए हाथ से निकलता दिख रहा है। और इसकी सारा जिम्मेदारी कौन लेगा, एनसीटी लेगा, एमएचआरडी लेगा या Nios खुद अपने जिम्मा लेगा? क्यों इन अभ्यर्थियों का ज़िंदगी बर्बाद करने पर तुले हुए हैं? इसकी जानकारी केवीएस बिहार क्षेत्रीय कार्यालय के प्रभारी उपयुक्त सोमा घोष ने दी है। उन्होंने कहा है कि जब तक आगे कोई निर्णय नहीं हो जाता तब तक इन छब्बीस अभ्यर्थियों की नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा, यानी कि इनका नियुक्ति पत्र बरकरार रखा रखा रहेगा, क्योंकि उन्हें पता है कि शायद सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू में जाएगा या आगे वाले बेंच पे जाएगा। बिहार से दो लाख पचासी हज़ार शिक्षकों ने किया है कोर्स। Nios ने दो हज़ार सत्रह में देश भर के सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों के लिए यह कोर्स करवाया था। बिहार की बात करें तो दो लाख पचासी हज़ार शिक्षकों ने यह कोर्स किया है। इसमें दो लाख निजी स्कूल और पचासी हज़ार सरकारी स्कूल के शिक्षक भी शामिल हैं। तो ये हमने बात किया। अब आपने सप्लीमेंट्री रिजल्ट की बात करते हैं जो पूरक रिजल्ट है। देख सकते हैं कि शिक्षा विभाग के निर्देश के बाद आएगा पूरक रिजल्ट।
भीड़ लगाने से रिजल्ट नहीं निकलेगा। आयोग यानी कि आयोग BPSC के कहना है जो आप आंदोलन कर रहे हैं, आंदोलन करने से कुछ नहीं होगा, आप कितने भीड़ लगा लीजिए वो सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं जारी होगा जब तक कि विभाग कुछ ना कहे। पूरक रिजल्ट के लिए धरना देने पहुंचे थे छात्र, BPSC का ये स्टेटमेंट है। <coughs> ये भी खबर पटना छप के आ रही है और हिंदुस्तान पेपर में इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। कहा जा रहा है कि BPSC ने स्पष्ट किया है कि शिक्षा विभाग से निर्देश प्राप्त होने के बाद ही शिक्षक भर्ती का पूरा रिजल्ट निकाला जाएगा। 30 नवंबर तक चयनित अभ्यर्थियों के योगदान करने की तिथि है। इसके बाद सरकार से सभी जिलावार रिक्तियां प्राप्त की जाएगी। इसमें किस श्रेणी के कितने उम्मीदवार ने योगदान नहीं दिया है यह देखा जाएगा, क्योंकि इसी आधार पे रिजल्ट भी आएगा, क्योंकि कितने लोग योगदान किए हैं उसी का सीट खाली होगा, उसके बाद जारी किया जाएगा। इसके बाद ही पूरक रिजल्ट संभव है। आयोग ने कहा है कि कार्यालय के बाहर आकर भीड़ लगाने से रिजल्ट जल्द प्रकाशित नहीं होगा। सचिव रवि भूषण ने बताया कि शिक्षक नियुक्ति के पहले चरण में समग्र रिपोर्ट तैयार होने के बाद ही रिजल्ट तैयार किया जाएगा। इसमें अभी समय लगेगा, यानी कि लंबा समय अब आपको लगने वाला है सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर। आयोग का ध्यान दूसरे चरण पर है। पूरक रिजल्ट तैयार करने में समय लगेगा। इधर बुधवार को काफ़ी छात्र आयोग कार्यालय के बाहर पूरक रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर धरना देने गए थे, लेकिन उसका साफ स्टेटमेंट आ गया BPSC की तरफ से कि धरना देने से आपको कुछ नहीं होगा, भीड़ जमाने से आपको कुछ नहीं होगा, जब तक कि विभाग की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आ जाता है। तो ये अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों, और भी कुछ अपडेट आता है तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।